Welcome to unsolved mysteries. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम और आप मिलकर बात करने जा रहे हैं साल 2017 में आई pitchfork के बारे में बात करेंगे। वेल, ये एक अमेरिकन horror movie है जिसे डायरेक्ट किया था ग्लेन बैकवर्ड ने। बट अब वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप सभी ने अभी तक हमारी प्रीवियस साल 1981 में आई horror slasher movie the Plotter को अभी तक चेकआउट नहीं करा है तो ऊपर दिख रहे आई बटन में आप सभी को उस मूवी का लिंक मिल जाएगा, जिसको आप चाहो तो इस वीडियो के बाद या फिर कभी भी अपने टाइम के हिसाब से देख सकते हैं। तो अब बिना और टाइम वेस्ट किए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। सो ऑल राइट, मूवी की स्टार्टिंग अमेरिका के शहर मिशिगन सिटी के एक छोटे से डेट्रॉइट नाम के रिमोट एक सुनसान से गांव को दिखाकर होती है, जिसमें इस गांव के अंदर हम सभी एक टीना नाम की 28 साल की यंग लड़की को देख पाते हैं, जो कि वो हर एक आम दिन के तरह सुबह मॉर्निंग वॉक पर अपने कुत्ते जॉनी के साथ, जो कि वो उसका नाम था, पास के एक सुनसान से जिधर बेसिकली कोई गांव वाला काफी लंबे समय से रहता नहीं था, अपने फ्रेंड जेमी से फोन पे बात करते करते गलती से उस इलाके के अंदर चली जाती है। तो जिधर उस सुनसान से इलाके में आते ही टीना का डॉग जोनी वो अचानक से उसके हाथों से झटक कर, हाथों से निकल कर सीधा भागते हुए पास ही में बने हुए एक बड़े से फार्म हाउस के अंदर चले जाता है, जो कि बाहर से दिखने में काफी क्रीपी और वियर्ड दिख रहा था। तो अब इस अनएक्सपेक्टिंग सीन को देख टीना, जो कि वो भी अपने कुत्ते के पीछे पीछे बिना कुछ सोचे समझे उसे ही फार्म हाउस के अंदर चली गई थी। तो जिधर उस फार्म हाउस में आने के कुछ ही देर के अंदर ही टीना वो बस अपने कुत्ते जोनी को आसपास के एरिया में जिधर बेसिकली कुछ बड़ी मशीन्स वगैरह रखी हुई थी ढूंढने की कोशिश कर रही होती है। तो तभी ही अचानक से ठीक पीछे से कोई अजीब सा ही देखने वाला आदमी, जिसका चेहरा हम सभी फिलहाल अभी तो नहीं देख सकते बट आगे जरूर देखेंगे, वो ठीक टीना के सर के पीछे से किलो और तारों से बने हुए बड़े ही खतरनाक से दिखने वाले लोहे की रोड या फिर आप कह सकते हैं pitchfork से उसके मुंह पे मार देता है। तो जिसके चलते टीना का पूरा चेहरा किलो और स्टील की वायर सर के अंदर घुस जाने से pitchfork से लगने की वजह से फट जाता है और इसकी मौत ठीक इसी ही फार्म हाउस के अंदर अनएक्सपेक्टिंग वे में इधर ही हो जाती है। और अब बस सीन ठीक इस क्रीपी इंसिडेंट से स्ट्रेटली चेंज होकर ठीक एक हफ्ते बाद हम सभी कुछ कॉलेज के यंग रिसेंटली ग्रेजुएट हुए स्टूडेंट्स को देख पाते हैं, जिनके नाम जिमी, उसकी गर्लफ्रेंड सारा Dexter, Katie, siblings Taylor, Robbie and Matthew के ऊपर कॉन्सेंट्रेट होता है, जो कि अब ये movie and kind of story plot बस इन सब के ऊपर फोकस करेगा। सो एनीवेज ये सभी ही स्टूडेंट्स टेक्सास से मिशिगन के लिए डेक्स्टर का 25th birthday बनाने के लिए उसी के एक फार्म हाउस में 2 दिनों के लिए आए हुए होते हैं, ताकि ये उसके बर्थडे को मेमोरेबल एंड अपने इसे चल रहे वीकेंड को एक्साइटिंग बना सके। तो अब इतना कुछ अच्छा होने के बाद दिक्कत कहाँ पर आती है? तो वेल दिक्कत अब आती है डेक्स्टर और उसके सभी ही फ्रेंड्स के फार्म हाउस के अंदर एंटर करते ही, जो कि वो किसी रिमोट सी सुनसान सी जगह पे बना हुआ था, जिधर लिटरली इस टाउन के आसपास के एरिया में कोई भी नहीं था सिवाय इन 4-5 स्टूडेंट्स के अलावा। वेल अब आप में से बहुत से लोग ऐसा जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर में इन स्टूडेंट्स का मूवी की शुरुआत में दिखाए गए उस टीना नाम की लड़की के, जो कि वह किसी अजीब से दिखने वाले आदमी से फार्म हाउस के अंदर बुरी तरीके से मारी गई थी, उससे क्या कनेक्शन है? तो वेल कनेक्शन उस इंसिडेंट से कुछ ऐसा है कि दरअसल अभी ये सभी ही कॉलेज के स्टूडेंट्स जिस फार्म हाउस की तरफ पार्टी के लिए आए हुए हैं, उसके ठीक पीछे ही एक और छोटा सा फार्म हाउस बना हुआ था जिसने टीना को मूवी की शुरुआत में मारा था। यानी कि ये वही एग्जैक्ट जगह थी जिधर वो क्रीपी सा आदमी रिहा करता था। लेकिन अब इंटरेस्टिंग बात ये थी कि डेक्स्टर और उसके सभी ही फ्रेंड्स टीना और उस क्रीपी आदमी के इंसिडेंट के बारे में बिल्कुल ही अनजान थे, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं। अब ऐसा क्यों, आइए देखते हैं। तो वेल अब सीन ठीक इधर से चेंज होकर आज रात होने वाली फार्म हाउस में हो रही पार्टी की तरफ फोकस करता है, जिसमें वो सभी ही students Dexter, Katie, Robbie, Taylor and Matthew काफी देर तक पार्टी को एंजॉय, ड्रिंक्स वगैरह पी पाकर हाई होने के बाद बस फाइनली वो सभी ही थक थका कर अपने अपने रूम में जाकर सोने की कोशिश करते। तो तभी ही सीन ठीक इधर से चेंज होकर मॉली एंड मैथ्यू के ऊपर फोकस करता है, जो कि वो दोनों डेक्स्टर के फार्म हाउस से निकलकर ठीक बाहर की तरफ खड़ी सोने की बजाय अपनी वैन में जाकर मेकआउट करने की कोशिश करते। तो तभी ही उसी ही दौरान ठीक इनकी वैन के सामने की तरफ एक बड़ा ही अजीब सा दिखने वाला आदमी आके खड़ा हो जाता है, जिसके कटे हुए हाथ के अंदर हम सभी बेसिकली एक पिग फ्रॉक घुसा हुआ देख सकते हैं, जिसने एक बकरी की खाल अपने चेहरे पे पहन रखी होती है, जो कि ये और कोई नहीं बल्कि टीना को बेरहमी से मारने वाला आदमी ही होता है। तो बस अब होना क्या था, वो आदमी अपने ठीक सामने मॉली एंड मैथ्यू को इंटीमेट होते देख बड़ी ही चालाकी से उनकी वैन की तरफ भागकर उनको वैन से बाहर निकाल पास ही में बने हुए एक पेड़ की तरफ बेरहमी से घिसटते हुए ले जाकर मौली का गला एक बड़े से मसेटी से काट कर झाड़ियों में फेंक देता है। तो अब मौली को ऐसे मारते ही ये आदमी मैथ्यू के पास जा उसके लोअर एरिया में अपने PITCHFORK को घुसाकर सीधे मुंह से बाहर निकाल बेरहमी से इस कपल को मार देता है। तो अब सीन ठीक इधर से चेंज होकर केटी के ऊपर फोकस करता है। काफी देर तक लेटे रहने के बाद केटी को नींद नहीं आ रही थी, तो बस उसी ही चीज को देखते हुए केटी वो तुरंत ही अपने रूम से बाहर निकल कुछ ताजी हवा खाने के लिए, ताकि ये थोड़ा सा अच्छा महसूस कर सके। डेक्स्टर के फार्म हाउस के जस्ट पास ही में बने हुए एक मक्के के खेत के तरफ ही आई होती है। तो तभी ही इसी ही वक्त हम सभी ठीक इसी ही खेत के अंदर उस क्रीपी आदमी को देख पाते हैं, जो कि वो काफी देर से केटी को पीछे की तरफ से स्टॉक करने की कोशिश कर रहा था। तो बस इसी ही चीज को देखते हुए वो आदमी अचानक से झाड़ियों से निकलकर केटी की एस पे जोर से किक मार उसको नीचे गिराकर बिना कुछ सोचे समझे अपने PITCHFORK से उसकी पूरी बॉडी को ऊपर से लेके नीचे तक चीरते हुए हाथ पैरों को काटकर अलग कर ब्रूटल तरीके से मार डालता है। लेकिन अभी इतना ही नहीं, अब ये क्रीपी सा दिखने वाला आदमी सीधे डेक्स्टर के फार्म हाउस की तरफ जा उसके कुछ और फ्रेंड्स को मारने की कोशिश करता। तो तभी ही इस आदमी को कॉरिडोर के अंदर टेलर दिखाई देने को मिल जाती है, जो कि वो बस पानी पीने के लिए ही आई हुई थी। तो बस इस बात को देख ये क्रीपी आदमी सीधे घर के अंदर घुस टेलर के सर पे मार बेहोश कर उठाकर सीधे अपने उसे ही फार्म की तरफ लेकर आ जाता है, जिधर हम सभी ही इसके फार्म के बाहर डेक्स्टर के कुछ और फ्रेंड्स को मारा हुआ देख सकते हैं। तो खैर एनीवेज अब वो आदमी टेलर को अपने फार्म के अंदर ला उसके हाथ पैरों को लोहे की कांटों वाली वायर से बहुत ही बुरी तरीके से हवा में लटकाकर बांध देता है और बस उसके पास खड़े होकर टेलर का फिर से होश में आने का इंतजार करता है। तो अब फाइनली इस मूवी के एंडिंग में टेलर जिसको कई घंटों बाद आखिरकार जैसे तैसे होश आ गया था, तो बस उसी ही चीज को देखते हुए वो क्रीपी आदमी पास में खड़ा होकर इसी ही चीज का इंतजार कर रहा था। तो ये टेलर के पास जा बाकियों की तरह इसको मारने से पहले उसकी पूरी बॉडी को ऊपर से लेकर नीचे तक सटास्टिक वे में चाटने की कोशिश करता है। लेकिन अभी इतना ही नहीं, अब वो आदमी अपनी पैंट की जिप खोल अपने लोअर पार्ट को सीधे टेलर के मुंह में बहुत ही घिनौने तरीके से डाल देता है एंड अनएक्सपेक्टिंग वे में टेलर की ऐसी हालत में उसका रैप करना शुरू कर देता है। तो अब कई घंटों तक टेलर के साथ रैप करने के बाद ये आदमी अपने हाथ में बंधे उसे ही PITCHFORK को सीधे टेलर के लोअर पार्ट में घुसाकर बुरी तरीके से चितड़े कर मार डालता है। तो अब सीन यहाँ से फाइनल बार चेंज होकर डेक्स्टर के ऊपर फोकस करता है, जो कि वो सोने के बाद अपने घर में अपने सभी ही फ्रेंड्स को फार्म के अंदर काफी देर से ढूंढने की कोशिश कर रहा होता है, बट अनफॉर्चुनेटली इसको अपना एक भी फ्रेंड घर के किसी भी कोने या रूम के अंदर दिखाई देने को नहीं मिलता। अब इसका रीजन क्या था तो वो हम सभी देखते हुए आ रहे हैं। तो अब इस टिपिकल सिचुएशन को देख डेक्स्टर वो अपने घर से बाहर निकल अपने पीछे ही बने हुए एक छोटे से फार्म हाउस की तरफ जाकर इस बारे में पता करने की कोशिश करता, ऐसा सोचते हुए कि इसके सभी ही फ्रेंड्स इस फार्म के अंदर अभी भी पार्टी वगैरह कर रहे होंगे। तो इसे ही दौरान इसको अपने ठीक सामने Matthew, Molly, Katie and Taylor मरे पड़े दिखाई देने को मिलते हैं। तो अब इस शॉकिंग सीन को देख डेक्स्टर इस बारे में कुछ करता तो तभी ही ठीक इसके सामने वही क्रीपी आदमी अचानक से आ जाता है, जो कि वो सीधे डेक्स्टर के मुंह पे लोहे की रोड से मार इसकी बॉडी के लोअर एरिया को अपने PITCHFORK से बेरहमी से फाड़ कर मार डालता है। और बस हमारी ये मूवी डेक्स्टर के 25th birthday के, जिसको वो अपने दोस्तों के साथ बनाने के लिए अपने फार्म हाउस में आया था, उनकी अजीबी मौतों के साथ ठीक इधर ही एंड हो जाती है, जिसके बारे में इनमें से किसी ने भी कभी नहीं सोचा था। क्योंकि in the end after all इस पूरी मूवी के अंदर मैं आप सभी को यही चीज़ तो बताते आ रहा हूँ वेल, अगर आप इस मूवी को स्टिल पर्सनली देखने में बिलीव करते हैं तो आप सभी को ये मूवी यूट्यूब पे सर्च करने पे मिल जाए तो ठीक है, वरना आप सभी मुझे इंस्टा पे मूवी के लिंक के लिए मैसेज कर सकते हैं, जिधर मैं आप सभी को इस मूवी का डायरेक्ट लिंक दे दूंगा। बाकी अब रही बात कि ये मूवी हिंदी में डब है कि नहीं, तो well at the present moment जहाँ तक मुझे पता है वहाँ तक ये मूवी हिंदी में डब नहीं है, बट स्टिल इसकी स्टोरी और कॉन्सेप्ट इजी टू अंडरस्टैंड है, जिसको आपको देखकर बिना किसी परेशानी के आप सभी को बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। बाकी अगर मुझसे इस मूवी के एक्सप्लेनेशन को लेकर कोई गलती हो गई हो जिसको मैं कवर करना या फिर बताना भूल गया हूँ, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो वेल दोस्तों, यही थी pitchfork की एक्सप्लेनेशन एंड I hope आप सभी को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने आने वाले वीडियो में ऐसे ही और मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन लेकर आता रहूँगा। तो तब तक के लिए take care and peace out.